हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल mathsfire में। तो आज के इस वीडियो में हम लोग स्टार्ट करेंगे pair of a linear equation in two variable. तो ये इंट्रोडक्शन वीडियो है और ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है। चलिए स्टार्ट करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए। पहले हम लोग समझेंगे अपने टॉपिक को, हम लोग का चैप्टर क्या है, हमको उसके बारे में पढ़ना क्या है। तो पहले चैप्टर को समझ लेते हैं कि वो चैप्टर है क्या और फिर हम लोग स्टार्ट करते हैं। देखिए चैप्टर का नाम है Pair Of Linear Equation. क्या है? linearequation है। और यहाँ पे देखिए pair of linear equation in two variable. हमको पढ़ना है linear equation in two variable और वो भी पेयर पढ़ना है। पेयर मतलब होते दो इक्वेशन को जब साथ में लेते हैं, जब जोड़े में होते तो वही क्या होता है, पेयर ऑफ ए पेयर हो जाएगा। जब दो चीज़ें से होते हैं ना, हमारे शूज जो आते हैं वो पेयर में आते हैं ना, एक लेफ्ट का एक राइट का, तो ये पेयर में हो गया। तो हमको यही पढ़ना है कि दो इक्वेशन को साथ में पढ़ना है, दो इक्वेशन को साथ में पढ़ना है। और इक्वेशन कैसा रहेगा, linear equation in two variable. कोई भी linearequation जो दो वेरिएबल में हो, जहां पे दो वेरिएबल हो तो वही क्या हो जाएगा, linear equation in two variable. जैसे हम लोग एक एग्जांपल लेते हैं, हमारे पास एक इक्वेशन है two x plus three y और minus five equal to zero. ये क्या है, two x plus three y minus five equal to zero where x and y are variable. जहाँ पे एक्स और वाई क्या है, वेरिएबल हो गए। अगर इसको लिया जाए two s minus three t और plus seven equal to zero, तो यहाँ पे एस और टी क्या हो जाएगा, दो वेरिएबल हो जाएंगे। अगर दिया है five m plus two n equal to zero, तो यहाँ पे एम और एन क्या हो जाएंगे, वेरिएबल हो जाएंगे। अब देखिए हमको किस टाइप का इक्वेशन पढ़ना है वो समझ लीजिए। जैसे हमारे पास एक इक्वेशन ये हो गया, एक इक्वेशन ये, अब दो इक्वेशन है तो पेयर हो गए, लेकिन क्या दोनों का वेरिएबल सेम है? नहीं। तो ऐसे दो इक्वेशन को नहीं पढ़ना है, क्योंकि पहले इक्वेशन में वेरिएबल एस और टी है, दूसरे में क्या है, एम और एन है। तो यहाँ पे एस और टी की अलग-अलग वैल्यू होंगी और यहाँ पे एम और एन की अलग-अलग वैल्यू होंगी। तो ये दोनों पेयर नहीं है, है तो दो इक्वेशन है, दो अलग-अलग इक्वेशन है, लेकिन ये दोनों पेयर में नहीं है। देखिए पेयर में कैसे, अगर लेफ्ट हैंड का शूज है तो राइट हैंड का शूज होना चाहिए ना, ऐसा नहीं कि लेफ्ट हैंड का शूज है तो हमारे पास एक ठो और लेफ्ट, लेफ्ट का, वो सॉरी लेफ्ट हैंड का नहीं, लेफ्ट पैर का शूज। तो अगर हमने लेफ्ट पैर में शूज पहना है तो अगर एक लेफ्ट पैर का और शूज होगा तो वो हम लोग पेयर नहीं बोलेंगे। पेयर मतलब कि अगर एक लेफ्ट का है तो एक क्या हो जाए, राइट का। समझ में आया? अगर ग्लव्स पहनेंगे, अगर एक राइट वो लेफ्ट में पहनते हैं तो एक में क्या पहनना होगा, राइट में पहनना होगा। ऐसा नहीं कि दोनों लेफ्ट का हो जाए, तो ये पेयर नहीं हो पाएगा। तो यहाँ पे अगर हमको पेयर पढ़ना है तो अगर एक इक्वेशन ये है तो एक ऐसे ही इक्वेशन और होना चाहिए जहाँ पे वेरिएबल एस और क्या हो, टी हो। जैसे यहाँ पे seven s plus Two t plus one equal to क्या हो जाए, जीरो। अब देखिए इन दोनों इक्वेशन में इधर भी वेरिएबल s और t है, यहाँ पर भी वेरिएबल s और t है, तो इन दोनों को बोला जाएगा pair of linear equation in two variable. समझ में आया? तो ऐसे नहीं कि दो वेरिएबल यहाँ पर भी है, दो वेरिएबल यहाँ पर भी है, दोनों को मिला दिए तो पेयर बन गया, ये पेयर नहीं होता। समझ में आया? ये पेयर नहीं होगा। अगर न समझ में आया तो एग्जाम्पल ही समझिए। आप लोग शूज पहनते हैं लेफ्ट पैर में, राइट पैर में, तो इन्हीं चीज़ों को समझ के आप लोग समझ सकते हैं। अब चलिए, अब हमको यहाँ पे अगर ये जो पेयर ऑफ ये जो linearequation है, ये क्या है, linearequation. अगर आपने पॉलिनोमियल में ध्यान दिया होगा तो linearequation किसको बोलते हैं, जहां पे डिग्री कितना हो वन। तो यहाँ पे t के पावर भी वन है, s के पावर भी कितना है वन, तो ये क्या हो जाएगा, linearequation. समझ में आया? तो ये हो जाएगा linearequation. अब हम लोग अपने मेन टॉपिक को स्टार्ट करते हैं। आपने समझा कि पेयर किसको बोलते हैं। अब हम लोग अपने मेन टॉपिक को स्टार्ट करते हैं। देखिए, pair of a linear equation in two variable है, तो हम लोग दो इक्वेशन लेते हैं और दोनों का वेरिएबल क्या रहे, सेम रहे। जैसे हम लोग पहला इक्वेशन लेते हैं a one x plus b one y और plus c one equal to zero, और दूसरा है a two x plus b two y और plus c two equal to क्या हो जाएगा, जीरो। तो हमारे पास ये दोनों क्या है, pair of a linear equation in two variable. दोनों पेयर हैं, दोनों पेयर इसलिए क्योंकि पहले इक्वेशन में वेरिएबल x और y है, दूसरे में भी वेरिएबल x और क्या है, y है। बाकी कांस्टेंट से फर्क नहीं पड़ता, कांस्टेंट कुछ भी हो सकता है। अच्छा देखिए, पहले इक्वेशन में अगर देखें, अगर पहले इक्वेशन में देखें तो एक ए वन क्या है, कोफिशिएंट ऑफ ए एक्स है। ए वन क्या है, जो ए वन है वो है कोफिशिएंट ऑफ एक्स है, और ए टू क्या हो, वो बी वन क्या हो जाएगा, कोफिशिएंट ऑफ ए वाई। तो ए वन ये हो गया, तो बी वन क्या हो जाएगा, कोफिशिएंट ऑफ वाई, और सी वन क्या हो जाएगा, कांस्टेंट। सी वन क्या हो जाएगा, कांस्टेंट। सी वन क्या हो जाएगा, कांस्टेंट। समझ में आया? तो ऐसे सेकेंड इक्वेशन में देखा जाए तो ए टू क्या है, coefficient of a x, b two क्या है, कोफिशिएंट ऑफ ए वाई, और सी टू क्या है, कांस्टेंट है। समझ में आया?
ये भी linearequation है, ये भी क्या है, linearequation. और linearequation का जो फिगर बनता है, अब हम पढ़ते हैं solution of a pair of linear equation in two variable. जो भी हमारा pair of a linear equation है उसका सॉल्यूशन क्या होता है। देखिए सॉल्यूशन के नाम से ही पता चलता है कि x और y की ऐसी वैल्यू जो इक्वेशन में रखने पे इक्वेशन को सेटिस्फाई करें। जैसे हमारे पास एक इक्वेशन हो गया x plus y equal to two, x plus y equal to कितना आ गया, टू आ गया। अगर सिर्फ एक लाइन के सॉल्यूशंस को देखा जाएगा, सिर्फ एक लाइन के सॉल्यूशन को देखा जाएगा तो सॉल्यूशन मतलब क्या होता है, value of x and y, value of x and y which satisfy, satisfy the linear equation, linear equation. X और y की ऐसी वैल्यू जो linearequation को क्या करे, सेटिस्फाई करे। तो अगर सोचिए हम लोग इसी में x इक्वल टू वन ले और y इक्वल टू कितना ले, वन ले, तो वन प्लस वन करेंगे तो इक्वल टू कितना आ जाएगा, टू। यानी x इक्वल टू वन और y इक्वल टू वन इस इक्वेशन को सेटिस्फाई करेगा। अब देखिए और भी ले सकते हैं, अगर x इक्वल टू टू ले और y इक्वल टू कितना ले लें, जीरो, तो x इक्वल टू टू रखेंगे और y इक्वल टू जीरो रखेंगे तो left hand side equal to क्या आ जाएगा, राइट हैंड साइड। यानी इस इक्वेशन का ये भी क्या हो जाएगा, सॉल्यूशन हो जाएगा। अगर x इक्वल टू जीरो लें और y इक्वल टू कितना ले लें, टू लें, तब पर भी सेटिस्फाई करेगा, तब पर भी सॉल्यूशन होगा। तो एक लाइन की, अगर सिर्फ एक लाइन की बात की जाए तो वहाँ पे बहुत सारे सॉल्यूशन होते हैं, यानी कि इनफाइनाइट मेनी सॉल्यूशन होते हैं। अब समझिए, अगर इस लाइन का फिगर बना दे और वो इस तरीके से बने, अगर इस लाइन का फिगर बना दे और वो इस तरीके से बने, जैसे यहाँ पे हो गया x plus y equal to two, समझिए अगर इस लाइन का फिगर बना दे और वो इस तरीके से बने तो बताइए ये लाइन कितने पॉइंट से मिलके बना हुआ है। अभी कोई भी लाइन रहेगा तो कितने पॉइंट से मिलके बनेगा, इनफाइनाइट, क्योंकि देखिए यहाँ पे यहाँ पे ऐसे करते जाएंगे तो बहुत से पॉइंट होंगे, तो यानी ये लाइन कितने पॉइंट से मिलके बना हुआ है, इनफाइनाइट पॉइंट से मिलके बना हुआ है। समझ में आया? अगर एक लाइन की फिगर बनाया जाए, अगर सिर्फ एक लाइन को एक लाइन का फिगर दिखाया जाए तो कितने सॉल्यूशन होंगे, इनफाइनाइट मेनी सॉल्यूशन होंगे। क्लियर? अगर यहीं पे एक लाइन को और दिखा दिया जाए, जैसे एक लाइन हमारे पास एक इस तरीके से और चली जाए, एक लाइन समझ लीजिए ये L है और ये क्या हो गया, M है। तो क्या बोला जाएगा, देखिए अगर लाइन सिर्फ L की बात की जाएगी तो वहाँ पे इनफाइनाइट मेनी सॉल्यूशन होगा, अगर लाइन M की बात की जाएगी तो वहाँ पर भी क्या होगा, इनफाइनाइट मेनी सॉल्यूशन। लेकिन जब लाइन एक दूसरे को कट करते हैं, एक दूसरे को इंटरसेक्ट करते हैं, तो सिर्फ एक ही कॉमन पॉइंट होगा उन दोनों का ना, उन दोनों का सिर्फ क्या होगा, एक ही कॉमन पॉइंट होगा। और वो कॉमन पॉइंट कहाँ पे है, यहाँ पे है। यानी उन दोनों का एक जो है कॉमन सॉल्यूशन होगा, उन दोनों का क्या होगा, एक कॉमन सॉल्यूशन। और जो दोनों इक्वेशन में रखने पे दोनों को क्या करेगा, सेटिस्फाई करेगा, तो वही क्या हो जाएगा, उन दोनों इक्वेशन का सॉल्यूशन हो जाएगा। वही क्या हो जाएगा, उन दोनों इक्वेशन का सॉल्यूशन हो जाएगा। मैं आपको एक एग्जांपल लेके दिखाता हूँ। हम्म, जैसे मैंने एग्जांपल लिया थ्री एक्स और minus y equal to two ले लिया, three x minus y equal to two ले लिया। अब देखते हैं कि क्या होगा हमारा सॉल्यूशन। देखिए इसका जो सॉल्यूशन था, इसका क्या था, वन कॉमा वन हमने देखा और टू कॉमा जीरो देखा और जीरो कॉमा टू देखा, और भी सारे देख सकते हैं हम लोग, बहुत सारे सॉल्यूशन देख सकते हैं। अगर इसका सॉल्यूशन देखना हो, अगर वन कॉमा वन लें तो x इक्वल टू वन रखेंगे तो थ्री और माइनस वन करेंगे तो कितना आ जाएगा, टू। अगर टू लेते हैं तो टू वन ले, देखिए टू ले तो x इक्वल टू टू करेंगे तो यहाँ पे टू हो गया, ये सिक्स हो गया, थ्री टू जा सिक्स, सिक्स में से क्या सब्ट्रैक्ट करें कि टू आ जाए तो फोर ले लीजिए। तो इस तरीके से इसका सॉल्यूशन आ गया। देखिए पहले लाइन का ये सब सॉल्यूशन आया, दूसरे लाइन का ये सॉल्यूशन आया, तो दोनों लाइन का सॉल्यूशन क्या होगा, जो सॉल्यूशन दोनों में क्या होंगे, कॉमन होंगे। जो सॉल्यूशन दोनों में क्या होंगे, कॉमन। तो इन दोनों लाइन का जो सॉल्यूशन बनेगा, इसका जो सॉल्यूशन बनेगा, जो इसका सॉल्यूशन बनेगा वो बनेगा वन कॉमा वन। जो इन दोनों लाइन का जो common point one comma one क्या है, कॉमन पॉइंट है, तो वही जो वन कॉमा वन है उन दोनों लाइन के लिए क्या होगा, सॉल्यूशन होगा। समझ में आया? और दोनों इक्वेशन में वन कॉमा वन रखेंगे तो दोनों इक्वेशन क्या करेंगे, सेटिस्फाई करेंगे। अब आप बोलोगे सर एक पॉइंट जरूरी थोड़ी ना है कि एक ही पॉइंट दोनों में कॉमन है, हो सकता है बहुत सारे पॉइंट कॉमन हो जाए और हो भी सकता है कि एक भी पॉइंट कॉमन ना हो जाए, तो हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है। अब हम लोग उन्हीं को पढ़ेंगे कि लाइन में कब एक कॉमन पॉइंट होगा, कब कॉमन पॉइंट नहीं होगा और कब इनफाइनाइट मेनी कॉमन पॉइंट होगा। अब हम लोग उन्हीं के बारे में चर्चा करेंगे।
ठीक है, तो ये हो गया सॉल्यूशन। समझ में आया? सॉल्यूशन क्या होता है? Value of x and y which satisfy the linear equation. अगर सिर्फ एक इक्वेशन के लिए बात हो जाए, value of x and y which satisfy the linear equation. अगर पेयर के लिए बात आ जाए तो value of x and y which satisfy the pair of linear equation in two variable. समझ में आया? तो ये रहा सॉल्यूशन। अब हम लोग पढ़ेंगे कि सॉल्यूशन कब एक मिलेगा, कब नहीं मिलेगा और कब इनफाइनाइट मिलेगा। समझ में आया? अब हम लोग उन्हीं के बारे में पढ़ेंगे। हम्म, मैंने बताया कि जो इस, ये जो linearequation है उसका फिगर कैसा बनेगा, स्ट्रेट लाइन। कैसा बनेगा? स्ट्रेट लाइन बनेगा। अब उन्हीं दो स्ट्रेट लाइन के बारे में हम लोग समझेंगे। देखिए इसका भी स्ट्रेट लाइन बनेगा, इसका भी स्ट्रेट लाइन बनेगा, और दो स्ट्रेट लाइन एक दूसरे के साथ क्या-क्या कर सकते हैं, बहुत कुछ ज़्यादा नहीं करेंगे, एक्स्ट्रा मत सोचिए, क्या-क्या कर सकते हैं वही आपको समझना है। वो दोनों एक दूसरे को कट कर सकते हैं, मतलब मार पीट सकते हैं, काट पीट सकते हैं, ये कर सकते हैं, या फिर एक दूसरे से बात ही ना करें, यानी कि दूर दूर रहें एक दूसरे से, और या फिर दोनों साथ में मिलके रहें। यही तीन केस बनेगा ना, दोनों लाइन या फिर एक दूसरे को काट डालें, कट करें, या फिर दोनों एक दूसरे से बोले ना, दूर दूर रहें, या फिर दोनों एक साथ रहे। तो यही तीनों केस को हम लोग पढ़ेंगे। देखिए जब दो लाइन एक दूसरे को कट करती हैं, जैसे एक लाइन यहाँ पे है और एक लाइन यहाँ पे, और वो दोनों लाइन एक दूसरे को कट करती हैं। कट करने का मतलब कि इंटरसेक्ट करती हैं। अभी कट करने वाला साउथ मूवी का कट करने वाला नहीं कि तलवार निकाले कट कर दिए। यहाँ पे कट करने का मतलब कि दोनों लाइन एक दूसरे को इंटरसेक्ट करती हैं। अब देखिए दोनों लाइन जब एक दूसरे को इंटरसेक्ट करेंगी तो दोनों का एक कॉमन पॉइंट होगा। दोनों लाइन का क्या होगा, एक कॉमन पॉइंट होगा, और यही क्या है, उन दोनों का कॉमन पॉइंट है। जब दो लाइन एक दूसरे को कट करती हैं, अगर नेमिंग कर दें, यहाँ पे एल कर दें, ये एम कर दें, जब दो लाइन एक दूसरे को इंटरसेक्ट करती हैं तो उन दोनों लाइन को बोलते हैं इंटरसेक्टिंग लाइन। क्या बोलते हैं? इंटरसेक्टिंग, इंटरसेक्टिंग लाइन। क्या बोलते हैं? Intersecting line. अब देखिए जब दो लाइन एक दूसरे को इंटरसेक्ट करेंगी तो दोनों का कॉमन पॉइंट कितना है, दोनों लाइन का कॉमन पॉइंट कितना है, एक। क्या होगा? एक होगा। लाइन का डेफिनेशन समझते हैं ना, जिसका सिर्फ लेंथ होता है, ब्रेथ नहीं होता। तो यहाँ पे लाइन जो है जब लेंथ ही होगा तो सिर्फ एक ही कॉमन पॉइंट होगा दोनों का। तो ये है इंटरसेक्टिंग लाइन, और यहाँ पे कितने कॉमन पॉइंट है, एक। और जो कॉमन पॉइंट होता है वही क्या होता है, सॉल्यूशन। तो इसका मतलब इस केस में कितने सॉल्यूशन है, एक, ओनली वन। और ओनली वन को ही हम लोग क्या बोलेंगे, यूनिक सॉल्यूशन बोलेंगे। तो यहाँ पे अगर सॉल्यूशन की बात की जाए तो क्या हो जाएगा, ओनली वन।
Only one solution, only one solution हो जाएगा। और या फिर इसी को बोले हम लोग क्या बोले, यूनिक सॉल्यूशन। समझ में आया, ये क्या हो जाएगा, यूनिक सॉल्यूशन। क्लियर, आपको समझ में आ गया कि इंटरसेक्टिंग लाइन था, ओनली वन सॉल्यूशन या फिर यूनिक सॉल्यूशन। तो ये तो पहला केस था कि जब दोनों लाइन एक दूसरे को काट डालें, कट करें, इंटरसेक्ट करें। अब आते हैं दूसरे पे, जब दोनों लाइन एक दूसरे से बातचीत ही ना करें और दूर दूर रहें, तो वो हमारा केस होता है। जैसे हमारे पास एक लाइन यहाँ पे है और एक लाइन यहाँ पे, दोनों से एक दूसरे से कोई मतलब नहीं, दोनों अपने काम में क्या है, बिजी हैं। समझ में आया? और दोनों एक दूसरे के पास में भी नहीं आते ना, दूर दूर एकदम चलते हैं। समझ में आया? तो ये जैसे ये होता है ना, मैं जिस रास्ते से चल दूंगा वो रास्ता तुम बदल देना, तो यहाँ पर क्या होता है, दोनों अपने अलग-अलग रास्ते पे चलते हैं, कोई किसी के रास्ते पे नहीं आता। देखिए जब एक लाइन ऐसे गई और एक लाइन ऐसे गई और दोनों के बीच का क्या डिस्टेंस रहेगा, कांस्टेंट। अगर दोनों के बीच का जो डिस्टेंस है, दोनों लाइन के बीच का जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस है वो क्या होगा, कांस्टेंट। तो इसी केस को हम लोग क्या बोलते हैं, पैरेलल लाइंस, पैरेलल लाइन। तो यहाँ पे इंटरसेक्टिंग लाइन था, यहाँ पे क्या आ जाएगा, पैरेलल लाइन। ये क्या हो जाएगा, सेकंड जो केस है वो है पैरेलल लाइन, कि जब दोनों लाइन क्या हो, एक दूसरे के पैरेलल, यानी एक दूसरे से सेम डिस्टेंस पे जा रही हो, एक दूसरे को टच नहीं कर रही हो, कट नहीं कर रही हो, तो इसी को बोलेंगे पैरेलल, पैरेलल लाइन। अब बताइए इन दोनों लाइन में कोई कॉमन पॉइंट मिलेगा आपको? नहीं मिलेगा, क्योंकि दोनों क्या है, पैरेलल। बोले ना कि जिस लाइन, जिस रास्ते से एम जाएगा उस रास्ते से एल नहीं जाएगा, तो दोनों क्या हो गई, पैरेलल। और जब रास्ता ही नहीं मिलेगा तो सॉल्यूशन कहाँ मिलेगा? जब दोनों मिलेंगे ही नहीं तो दोनों का कॉमन सॉल्यूशन कहाँ मिलेगा हमको? देखिए लाइन एम के लिए इनफाइनाइट सॉल्यूशन, लाइन एल के लिए इनफाइनाइट सॉल्यूशन, लेकिन जब दोनों की सॉल्यूशन के साथ में बात आ जाएगी कि दोनों का सॉल्यूशन क्या होगा, तो दोनों का कोई सॉल्यूशन नहीं होगा, क्योंकि दोनों का कोई कॉमन पॉइंट नहीं है। तो यहाँ पे लिखा जाएगा नो सॉल्यूशन। क्या हो जाएगा, नो, नो सॉल्यूशन। समझ में आया क्या हो जाएगा, नो सॉल्यूशन। ये था सेकंड केस। समझ में आया? तो पहला जब एक दूसरे को कट कर दे, दूसरा जब एक दूसरे के पैरेलल हो जाए, और थर्ड होता है जब दोनों एक साथ रहने लगे, एक साथ, एक के ऊपर एक। समझ में आया? जब दोनों एक साथ रहने लगे, यानी एक लाइन रह रहा हो और उसी लाइन पे एक लाइन और आ जाए, उसी लाइन पे क्या आ जाए, एक लाइन और, यानी ये था लाइन एल और ये है लाइन एम, ये था लाइन एल और ये जो है लाइन क्या है, एम है। जब एक के ऊपर एक लाइन आ जाए, एक के ऊपर एक लाइन आ जाए तो उसी को हम लोग बोलते हैं कॉन्साइडेंट। क्या बोलते हैं, कॉन्साइड। लाइन क्या कर गई, कॉन्साइड कर गई, एक दूसरे के ऊपर चढ़ गई, तो वही होता है कॉन्साइड। ये थर्ड जो केस होता है कॉन्साइडेंट, क्या हो जाएगा, कॉन्साइडेंट। ये थर्ड जो केस होता है वो क्या होता है कि लाइन क्या होती है, एक दूसरे के क्या होती हैं, कॉन्साइड करती हैं। तो समझ में आया? तो ये था थर्ड केस, कॉन्साइडेंट का हो गया। अब यहाँ पे सॉल्यूशन क्या होगा, अगर एक लाइन का इनफाइनाइट सॉल्यूशन है तो दूसरा भी उसी पे है, तो दोनों का इनफाइनाइट कॉमन पॉइंट होगा, और इसी केस में बोलते हैं इनफाइनाइट मेनी सॉल्यूशन। यहाँ पे क्या होता है, इनफाइनाइट मेनी सॉल्यूशन, यानी यहाँ पे बहुत सारे सॉल्यूशन होते हैं। तो तीन केस बनता है, एक बनता है इंटरसेक्टिंग लाइन, पैरेलल लाइन और कॉन्साइडेंट लाइन कर दीजिए। समझ में आया? ये तीन केस हो गए। अब देखिए सॉल्यूशन मिलता कहाँ पे है, सॉल्यूशन हमको एक यहाँ पे मिलता है और एक यहाँ पे मिलता है। सॉल्यूशन आपको एक जब लाइन इंटरसेक्ट करती है तब मिलता है और एक जब लाइन कॉन्साइड करती है तब मिलता है। समझ में आया? तो देखिए जहाँ पे सॉल्यूशन मिलता है उसको बोलते हैं कंसिस्टेंट। क्या बोलेंगे, कंसिस्टेंट, यानी वहाँ पे सॉल्यूशन कंसिस्ट कर रहा है, एग्जिस्ट कर रहा है। और जहाँ पे नहीं मिलता उसको बोलते हैं इनकंसिस्टेंट। क्या बोलेंगे, इनकंसिस्टेंट। तो इसको हम लोग क्या बोलेंगे, कंसिस्टेंट। तो यहाँ जहाँ पे सॉल्यूशन मिलेगा तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे, कंसिस्टेंट। ये हो जाएगा कंसिस्टेंट, ये क्या हो जाएगा, कंसिस्टेंट हो जाएगा। क्लियर? तो ये पहला क्या हो जाएगा, कंसिस्टेंट। अब दूसरा क्या हो जाएगा, इनकंसिस्टेंट। क्या हो जाएगा ये वाला, दूसरा हो जाएगा इनकंसिस्टेंट। अब देखिए यहाँ पे एक सॉल्यूशन कंसिस्ट किया तो यहाँ पे क्या बोलेंगे, कंसिस्टेंट। यहाँ पे सॉल्यूशन नहीं एग्जिस्ट किया तो बोलेंगे इनकंसिस्टेंट। और जहाँ पे इनफाइनाइट सॉल्यूशन मिलते हैं उसको बोलते हैं कंसिस्टेंट डिपेंडेंट। क्या बोलते हैं, कंसिस्टेंट डिपेंडेंट। तो ये हो जाएगा कंसिस्टेंट एंड डिपेंडेंट।
कंसिस्टेंट एंड क्या हो जाएगा, डिपेंडेंट। तो आई होप इतना आप लोगों को समझ में आ गया होगा। समझ में आए? तो इतना आप लोगों को समझ में आ गया होगा। यहाँ पे एक सॉल्यूशन मिलेगा, यहाँ पे जीरो, यहाँ पे इनफाइनाइट। यूनिक सॉल्यूशन कब मिलता है? जब लाइन वो consist, sorry sorry unique solution तब मिलता है जब लाइन क्या करती है, एक दूसरे को इंटरसेक्ट करती हैं। और नो सॉल्यूशन कहाँ मिलता है? जब लाइन एक दूसरे के पैरेलल होती हैं। और थर्ड होता है कि इनफाइनाइट सॉल्यूशन कहाँ पे मिलता है? जब लाइन क्या होती है, एक दूसरे के कंसिस्टेंट होती हैं, कॉन्साइड करती हैं। समझ में आया? तो ये हो गया। जब इनफाइनाइट कहाँ मिलता है? जब लाइन एक दूसरे के क्या करती हैं, कॉन्साइड करती हैं, जब कॉन्साइडेंट होती हैं, तब वहाँ पे क्या होता है, इनफाइनाइट मेनी सॉल्यूशन। तो ये आप लोग इसको नोट कर लेंगे। हम्म, तो अब हम लोग सीखेंगे कि किसी भी दो लाइन का हम लोग सॉल्यूशन कैसे निकालें। जैसे कोई दो लाइन है, अब हर बार हम लोग पॉइंट को रख के चेक, चेक तो करेंगे नहीं कि बहुत सारे पॉइंट को रखे एक ठो कॉमन आ गया, तो ऐसे तो हम लोग करेंगे नहीं। तो अब हम लोग ये सीखेंगे कि किसी भी दो लाइन का हम लोग सोल्यूशन कैसे निकालें। तो यहाँ पे दो मेथड होता है, एक होता है ग्राफिकल मेथड, एक होता है अलजेब्रिक मेथड होता है। तो हम लोग दोनों मेथड को समझते हैं। देखिए हम लोग को क्या करना है, find solution of linear equation in two variable. Two variable समझ में आया? हम लोग क्या सीखेंगे कि कैसे linear equation in two variable का हम लोग क्या निकाले, सॉल्यूशन निकाले। यहाँ पे पेयर लिखना होगा, pair of a linear equation. तो यहाँ पे हो जाएगा pair of linear equation in two variable. तो इसके दो तरीके होते हैं, एक होता है ग्राफिकल, एक क्या होता है ग्राफिकल मेथड, एक होता है ग्राफिकल मेथड और दूसरा होता है अलजेब्रिक मेथड। क्या हो जाएगा, अलजेब्रिक मेथड। तो इस तरीके से दो होते हैं, एक होता है ग्राफिकल और एक क्या होता है अलजेब्रिक। क्या हो जाएगा, अलजेब्रिक। अब ग्राफिकल में तो ग्राफिकल के अंदर कोई मेथड नहीं आता, लेकिन अलजेब्रिक के अंदर तीन मेथड आता है। एक होता है सब्स्टिट्यूशन मेथड, एक होता है एलिमिनेशन मेथड, एक होता है क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड। अब हम लोग हर एक वीडियो में हर एक टाइप के मेथड को पढ़ेंगे। तो इसके बाद वाले वीडियो में पहले ग्राफिकल मेथड को, फिर उसके बाद वाले वीडियो में अल्जेब्रिक मेथड में पहले पढ़ेंगे सब्स्टिट्यूशन मेथड, फिर उसके बाद वाले में एलिमिनेशन मेथड, फिर क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड, और बहुत सारे क्वेश्चन को हम लोग ट्राई करेंगे। तो इंट्रोडक्शन बस आपके लिए आज इतना ही। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।